जहीं दोस्तों आपका स्वागत है मैं राखुल राज तो आज हम बात करने वाले हैं CRPF ट्रेडमेंस के एक्जाम जो हो चुका है डेट आ चुका है उसी के एडमिट का डाउनलोड करने के बारे में बात करने वाले हैं तो बता दो जैसे कि मैं पहले हाई आपको अल्लेडी बता चुका था कि आप लोग का एक्जाम कब से होने वाला है ठीक है तो फ्रेंड यह डिटेल्स उसी का डिकाइडिंग है चलिए बिना दरी की चलते हैं डिटेल्स के और कोई भी दिक्कत हो कॉमेट सेक्षन आपके कर जाना है एक एक जीज को जानेंगे तो चलिए फ्रेंड बिना दरी की चलते हैं डिटेल्स के और क्या आपको डिस्ट नोटिस डिख रहा होगा ठीक है सी आर्पी एफ के नंतरकर सी नोटिस जारी कर दिया है वेबसाइट से इनको डाउनलोड हमने कर लिया है आपको जाकर डाउनलोड कर सकते हैं तो आपको टेकनिकल और ट्रेड में ठीक है और मिनिस्टियर ठीक है जो एक्जाम होगा क्या होगा सी बिटी एक्जाम यानि आपका ट्रेड टेस्ट एक्जाम जो होगा टेकनिकल का होगा और मिनिस्टियर वाला साड़ा एक्जाम आपका ओनलाइन एक्जाम होने वाला पहले ही आपको नोटिस में भी बता दिया गया था ठीक है मैं पहले ही बता चुका था अब देखिए अब आपका एक्जाम होगा तीन शिफ्टों में ठीके आपको फ़त्ज जो चलेगा एक्जाम एक से तीन तारी एक दो और 3 ठीक चलेगा सब एक ओर 3 को एक साथ शलेशक गम है मेद 2523 मोले फेर तीन 2023 फिर आपको चार तारीख है और पांच को भी चलेगा ठीक है और उसको बाद 6 10 11 और 12 ठीक है चलने वाले तो अब बात करते हैं अगर आपका एक्जाम एक तारीक को है ठीक है एक है और तीन को है तो आपका एड्मिट कार्ड डाउनलोड कप से होगा 25 तारीक को आपका एड्मिट कार्ड डाउनलोड होगा ठ हो का link और आपका एक्छाम 6 10 और 11 12 तो 29 तारिक आपका एक्छाम का link एक्टिवेट होगा कभ अक्टिवेट होगा दिन के 10 बजे ठीक है और वहां से आप जाकर डाउन्लोड कर सकते हैं मैं वहां भी आपको बता दूंगा कैसे आपको डाउन्लोड करना है मैं कल एक फिर से बीडियो लेकर आँगा सॉर्स बीडियो लेकर आँगा या तो लॉंग वीडियो लेकर आँगा जिसमें आपको बताऊंगा कि आपका एडमीट कार्ट कैसे करना है डाउनलोड अब यह तो हो गई आपको एडमीट कार्ट डाउनलोड हो जाएगा ठीक है अब आप पेन लेकर जाना है और एक आईडी पूरूफ लेकर जाना है ठीक है यह चार चीज आपको लेकर जाना है एक्जाम सेंटर पर पहले से बताता हूं कि चार चीज की बिना आपके इंट्री नहीं कराएगी तो इसलिए मैं बता दू पहले ही आपको बता दिया मैं बता दू आप